Good morning class, this is Dhara Srivastava, your English teacher. Students, हम पढ़ रहे थे नया चैप्टर How Creatures Move. हमने ये पोएम पढ़ ली थी और मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी थी, खूब सारे वर्ड मीनिंग्स भी हमने इसमें सीख लिए थे। आज हम आगे बढ़ते हैं और रीडिंग इज फन सेक्शन में आते हैं। फर्स्ट जो हमसे कह रहा है कि underline all the action words in the poem. हमने इस पोएम में पढ़ा कि क्रिएचर्स कैसे मूव करते हैं, तो मूवमेंट क्या है? मूवमेंट एक एक्शन है। ऐसे ही बहुत सारे एक्शन इस पोएम में हमने देखे थे। आइए उनको फिर से एक बार रिवाइज करते हैं और हमसे कहा जा रहा है कि हमें ऐसे वर्ड्स को अंडरलाइन करना है, तो आइए उनको अंडरलाइन करते हैं। The lion walks on padded paws. Lion walk करता है, वॉक क्या है? एक एक्शन वर्ड है, एक एक्शन हो रहा है। स्क्विरल क्या कर रही है? वो लीप कर रही है, वो छलांग लगा रही है। फ्लाइज क्या कर रही हैं? वो क्रॉल कर रही हैं, रेंग रही हैं। सील्स क्या कर रही हैं? वो डाइव कर रही हैं और स्विम कर रही हैं। तो ये सारी एक्टिविटीज़ जो कि कोई कर रहा है, जिसमें कि मूवमेंट शो हो रही है, हिलना डुलना चलना हमें दिख रहा है, ऐसे वर्ड्स को हम एक्शन वर्ड्स कहते हैं और इन्हें ही हम अंडरलाइन कर रहे हैं। आप दोबारा से पोएम को पढ़ें और देखें कौन-कौन से एक्शन वर्ड्स हैं। आपके इजीनेस के लिए मैं यहाँ पर कुछ अंडरलाइन कर दे रही हूँ। The worm he wiggles all around. Wiggle मैंने बताया था मूवमेंट है वॉर्म की, वैसे ही मंकी की मूवमेंट है स्विंग यानी कि झूलना। बर्ड का हॉप है मूवमेंट, फ्लाई है मूवमेंट, और स्प्रेड, स्प्रेड करना मतलब फैलाना, फैलाना भी क्या एक तरह की क्रिया है। Okay, and boys and girls उनको और ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं बिकॉज दे लीप, क्योंकि वो लीप कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं और रन कर रहे हैं। तो ये सारे हमारे एक्शन वर्ड्स हो गए। ओके, अगला सेक्शन कह रहा है टॉक टाइम का। Why do boys and girls have the most fun? जो बॉयज़ और गर्ल्स हैं वो सबसे ज़्यादा एंजॉय, सबसे ज़्यादा फन उन्हें क्यों मिल रहा है? तो हमने पोएम में पढ़ा था कि बॉयज़ और गर्ल्स को सबसे ज़्यादा फन इसलिए मिल रहा है क्योंकि वो लीप भी कर सकते हैं और डांस भी कर सकते हैं, वॉक भी कर सकते हैं और रन भी कर सकते हैं। बल्कि बाकी क्रिएचर्स सिर्फ एक या दो मूवमेंट कर सकते हैं, but boys and girls can do a lot of activities. वो खेल भी सकते हैं, डांस भी कर सकते हैं, छलांग भी लगा सकते हैं, रेंग भी सकते हैं, दौड़ भी सकते हैं, उछल भी सकते हैं, कूद भी सकते हैं। ओके, तो जो जितनी ज़्यादा एक्टिविटी कर पाएगा वो उतना ज़्यादा फन कर पाएगा। आप अपने क्लास में चुपचाप बैठे हो, आप कम फन करोगे, लेकिन अगर आप फील्ड में हो, दौड़ रहे हो, खेल रहे हो, तो आप ज़्यादा फन करोगे। तो जितनी ज़्यादा मूवमेंट होती है उतने ज़्यादा फन होते हैं। ओके, सो ये हमारा आंसर मिल गया। आगे के सेक्शन में बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कह रहा है। यहाँ पर हमारे पास दो कॉलम दे रखे हैं, कॉलम ए और कॉलम बी। हमें मैच कराने हैं सभी। इधर एक तरफ हमें एनिमल्स के नेम्स दे रखे हैं और दूसरे साइड में देख सक दे रखे हैं उनके मूवमेंट जो हमने पोएम में पढ़ी है। तो आइए इनको देखते हैं क्या है ये।
और लॉयन, लॉयन क्या करता है? ओके, अ स्क्विरल, स्क्विरल क्या करती है? तो हमने देखा कि जो लॉयन है वो वॉक करता है, वो चलता है। स्क्विरल जो है वो लीप करती है। फ्लाइज जो हैं वो विगल करते हैं, ओके, क्रॉल करती हैं, सॉरी क्रॉल करते हैं। इसी तरह से ये सारे यहाँ पर दे रखे हैं और हमने पोएम में पढ़ रखे हैं और हमें इन्हें इस तरह से मैच कराने हैं। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। हमें सेंटेंस बनाने के लिए कह रहा है, जैसे कि एग्जाम्पल दे रखा है, the seal dives into the icy water. जो सील होती है वो ठंडे पानी में डाइव करती है। वैसे ही हमें यहाँ से वर्ड्स उठाने हैं और फिर उनके सेंटेंसेस बनाने हैं। सपोज हमने कोई वर्ड उठा लिया स्विंग का, तो हमने देखा कि स्विंग मतलब झूलना, तो बंदर तो झूलता ही झूलता है, पर हम भी तो कभी-कभी झूले पे झूलते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हम बंदर का ही सेंटेंस बनाएं, हम कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हैं, आप बना सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ से भी उठा सकते हैं कि the monkey swings on the peepal tree और बैनियन ट्री, ठीक, या आई लव टू स्विंग, इस तरह के सेंटेंसेस आप इन वर्ड्स की हेल्प से बनाएंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है arrange these movement word from slow to fast. हमारे पास कुछ वर्ड्स दे रखे हैं मूवमेंट के, मोशन के, हमें इन्हें अरेंज करना है सबसे स्लोवेस्ट, फिर उससे उससे फास्ट, फिर उससे फास्ट, फिर सबसे फास्ट। ओके, हमें इस तरह से इस ऑर्डर में हमें इन मूवमेंट को अरेंज करना है। तो रन, रन मतलब दौड़ना, वॉक मतलब चलना, हॉप मतलब फुदकना या कूदना, और क्रॉल मतलब रेंगना। तो I think सबसे स्लो जो आपको भी समझ में आ रहा होगा वो है रेंगना, क्रॉल। क्रॉल सबसे स्लो मूवमेंट है। फिर इसके बाद आता है वॉक, और इसके बाद आता है हॉप, और सबसे फास्ट होता है run. Okay, so I hope आप समझ गए होंगे हमें किस तरह से इसे अरेंज करना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है underline the letters which are silent in the following words. हमारे पास कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इसमें कुछ अल्फ़ाबेट, कुछ लेटर्स ऐसे हैं जो कि साइलेंट है, जो हम पढ़ते हैं इन वर्ड्स को तो वो जो लेटर होता है वो प्रोनाउंस नहीं होता है। जैसे कि हम पढ़ रहे हैं वॉक, वॉक में हम पढ़ रहे हैं वॉक मतलब वी ओ के या डब्ल्यू ए के, इसमें एल जो है वो साइलेंट है, तो ऐसे लेटर को हमें अंडरलाइन करना है। ओके, जैसे कि हमारा वॉक है, जब हम इसे बोल रहे हैं तो वॉल्क नहीं बोल रहे हैं, एल साइलेंट है, तो हमारा वॉक जो हमारा वर्ड है इसमें एल को हम अंडरलाइन कर देंगे, एल साइलेंट है। सिमिलरली स्ट्रेट, स्ट्रेट में जी, जी साइलेंट है। मोर, मोर में ई साइलेंट है। कॉट में भी जी साइलेंट है। काम में C A L M, L silent है। टॉक में भी एल साइलेंट है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा क्या कुछ करना है इस एक्सरसाइज में। इसको ही हम आज कंप्लीट करेंगे। कोई डाउट आता है तो आप मुझसे पूछिए, वैसे मैं इसके आंसर्स आपको later of the day provide कर दूंगी, तब तक आप खुद अटेम्प्ट करें। कुछ समझ में ना आया हो तो पूछें। नेक्स्ट क्लास में हम आगे का chapter the ship of the desert start करेंगे और ये हमारा लास्ट चैप्टर है, तो इसके बाद फिर हमारे रिवीजन स्टार्ट हो जाएंगे और फिर आपके एग्जाम फाइनल होने वाले हैं, उनकी डेट आपको अनाउंस कर दी जाएगी।
तब तक के लिए आप इसे पढ़ें, कोई डाउट आए तो मुझसे पूछें, घर पे रहें और जो भी पढ़ाया गया है उसे रिवाइज़ करते रहें, सुरक्षित रहें। Thank you class.